Hello everyone, welcome to cook with Shagun. आज हम बनाएंगे सेव रोल। ये सेव रोल रेसिपी है जो गुजरात की जो शादियाँ होती है उसमें ज़रूर ये बनाया जाता था। पहले जो शादियाँ होती थी उसमें तो बनता ही था, अभी ये बहुत ही कम हो गया है। तो आज हम वो पुरानी वाली रेसिपी यहाँ पे बनाएंगे। इसके लिए मैंने यहाँ पे दो मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं। ये आलू पहले से ही मैंने बॉईल कर दिए हैं। आलू को आपको इस तरह से बॉईल करना है कि उसमें ज़्यादा पानी ना हो, इस तरह से हमें इसे बॉईल करना है। उसके बाद हम यहाँ पे इसे कद्दूकस कर लेंगे, जिससे क्या होगा कि अंदर कोई भी आलू का जो छोटा छोटा टुकड़ा हो वो रह ना जाए। उसके बाद यहाँ पे मैंने एक बड़ा चम्मच अदरक और मिर्च को कूट के डाला है। उसके बाद थोड़ा सा नमक स्वाद अनुसार डाला है। आधी छोटी चम्मच यहाँ पे हल्दी पाउडर डाला है और वन फोर्थ टीस्पून यहाँ पे हींग ऐड की है। आधी छोटी चम्मच यहाँ पे गरम मसाला ऐड किया है। छोटी चम्मच शुगर ऐड की है। उसके बाद आधी छोटी चम्मच चाट मसाला है, जिससे इसका टेस्ट बहुत ही चटपटा आएगा। उसके बाद एक बड़ी चम्मच नींबू का रस ऐड किया है। आधी छोटी चम्मच यहाँ पे लाल मिर्च पाउडर ऐड की है। उसके बाद यहाँ पे मैंने थोड़े से पोहे ली है। ये वन थर्ड कप पोहे हैं। इसे थोड़ा सा हम पानी में भिगो लेंगे, उसके बाद हम ऐड करेंगे इस आलू में। इन सबको हमें मिक्स कर देना है। उसके बाद हम छोटा सा यहाँ पे मिक्सचर लेंगे और उसे छोटा सा सिलेंडर शेप जैसा इस तरह से राउंड शेप दे देंगे, क्योंकि जो सेव रोल है उसका शेप उसी तरह का होता है। तो सारे मिक्सचर में से हम ऐसे ऐसे छोटे सिलेंडर शेप तैयार कर लेंगे। सारे रोल तैयार हो जाए उसके बाद हम एक स्लरी तैयार करेंगे, जिसके लिए एक बाउल में मैंने दो बड़े चम्मच कॉर्नफ्लोर और दो बड़े चम्मच मैदा ऐड किया है। उसके बाद हम थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और इसे मिक्स करेंगे। इसमें कोई भी लम्स ना रहे उसी तरह का हमें इसे मिक्स करना है और एक गाढ़ी सी स्लरी तैयार करनी है। थोड़ा सा और पानी ऐड करेंगे और स्लरी तैयार हो चुकी है हमारी। अब हम एक एक रोल लेंगे और स्लरी में डिप करेंगे। हमें स्लरी को कोट करना है जो रोल है उसके ऊपर, और स्लरी हमारी गाढ़ी होगी तो ही ये रोल है वो कोट होगा, और कोट अच्छी तरह से होगा तो ही फ्राई करते समय कोई भी इसमें से आलू का जो स्टफ़ है वो बाहर नहीं निकलेगा, इसलिए हमें ये ध्यान रखना है। तो चारों तरफ से हम कोट कर लेंगे स्लरी को। उसके बाद यहाँ पे मैंने सेवैयाँ ली है, इसे वर्मीसिली भी बोलते हैं और ये रोस्ट की हुई वर्मीसिली है।
वर्मीसिली को भी हम रोल के ऊपर कवर कर लेंगे। इस तरह से चारों तरफ से हमें इसे वर्मीसिली से कोट करना है। उसके बाद हम थोड़ा सा हाथों की मदद से उसे थोड़ा प्रेस कर लेंगे, जिससे क्या होगा कि वर्मीसिली चिपक जाए रोल में। तो सारे रोल को हम कोट करेंगे स्लरी में, उसके बाद वर्मीसिली से भी कोट कर देंगे। इस एक कढ़ाई में हमें तेल लेना है और उसे गरम करना है। यहाँ पे तेल ज़्यादा गरम नहीं करना है, बिल्कुल मीडियम आंच पे ही हमें तेल को गरम करना है। उसके बाद तेल गरम हो जाए तब हम एक एक रोल डाल के इसे डीप फ्राई कर लेंगे। डीप फ्राई करते वक्त ध्यान रखना है, जैसे ही हम रोल को एक बार डालेंगे हमें उसे तुरंत ही पलटना नहीं है। एक मिनट के बाद हम इसे पलटेंगे, वरना क्या होगा कि ये पूरा सा बिखर जाएगा। तो थोड़ा सा एक मिनट के बाद फ्राई हो जाए उसके बाद हम इसे पलट लेंगे और ये दो से तीन मिनट में तो फ्राई हो जाएगा। इसे हमें बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है। यहाँ पे हमें गैस की आंच बिल्कुल मीडियम रखनी है। अगर आप यहाँ पे लो फ्लेम पे इसे फ्राई करेंगे तो ये जो रोल है पूरा सा तेल एब्जॉर्ब कर लेगा, तो बहुत खाने में भी ये अच्छा नहीं लगेगा। तो हमें इसे मीडियम फ्लेम पे ही फ्राई करना है। तो धीरे धीरे हम सारे जो रोल्स हमने तैयार किए थे वो डीप फ्राई कर लेंगे। तो बिल्कुल हमारे सेव रोल रेडी है। आप इसे चटनी के साथ या टोमेटो सॉस के साथ भी सर्व कर सकते हो। अगर आपके घर में मेहमान आए हो तो आप ज़रूर इसे खिलाना, उनको बहुत ही अच्छा लगेगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और इसे शेयर भी कर सकते हो आपके फ्रेंड्स और फैमिली ग्रुप में। इस तरह से बहुत सारे वीडियोस मेरे चैनल पे है, तो आप ज़रूर एक बार विज़िट करना चैनल की। Thank you for watching.